हलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल दा टेक्नो भी में मुझे उमीद है आप सब अच्छे होंगे तो गाइस वीडियो काफी टाइम बाद आ रही है तो उसके लिए मैं पहले से आप से सौरी बोलना चाहता हूँ तो गाइस जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं मैं उनको फटा-फट से बता लिए था हूँ चैनल के बारे में तो चैनल पर आते हैं फ्री कोर्सिस, इंटेंशिप, एकेटी अपडेट, करियर एप्रॉशनिटी, पार्ट टाइम जॉब, फुल टाइम जॉब और स्टुड वीडियोस मिलती रहेंगी, तो गाइस आज का टॉपिक जो है वो NSP National Scholarship Portal के उपर है, कुछ बच्चों को मेरे पास काफी क्योरीज आ रही थी, कुछ बच्चों को एक प्रॉबलम आ रही है कि उनका अधार कार्ट जो है, वो एड नहीं हो रहा है, तो गाइस ऐसा होता है कि कई सारे बच्चे जो पहले से scholarship भर रहे हैं, तो गाइस जो बच्चे renewal application भरते हैं, जो third year में है, second year में है, या final year में है, उनके साथ ये दिक्कत आ रही है कि अगर उन्होंने last time अधार कार्ट अपना add नहीं करा होगा, तो इस बार अगर वो अपनी अधार details डाल रहे हैं, त और आपको ये वाली problem आ रही है, जहाँ पर आपको error आती है, application does not match with the name mentioned in the आधार number, या फिर आपके साथ और कोई भी error आ सकती है, या फिर data mismatch इस type के अगर error आ रही है, तो उसको किस तरीके से resolve करना है, यह मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो guys सबसे पहल scholarship NSP भर रहे हैं, renew के लिए apply कर रहे हैं, आधार कर जिनका add नहीं है, अगर वो add कर रहे हैं, तो वहाँ पर एक error आ रही है, data provided does not match, तो सर ने बताया कि आपको अपनी application withdraw करनी पड़ेगी, और आपको दुबारत से fresh application बढ़नी पड़ेगी, तो guys अगर आप एक 3rd year, final year के student है, और आपको यह पता लेगे कि आपको fresh application बढ़नी है, तो अंदर से थोड़ा सा बुरा लगता है कि यार, shit, मतलब फिर से अब फ्रेश बढ़नी पड़ेगी, और आपकी मान लिए, पिछली साल renewal scholarship भी आती हो, और इस बार last year में आपको fresh application बढ़नी पड़नी पड़ेगी, तो उस ताइम मुझे भी थोड़ा सा awkward लगा कि यार, इतने छोटी सी mistake के लिए fresh application बढ़नी पड़ेगी, तो मैं थोड़ा सा set हो गया था उस ताइम, फिर मैं वापस आ गया, और मैंने सोजा, चली थोड़ा सा wait करते हैं, क्योंकि अभी last year में काफी time है, तो शायद website पर कुछ update हो, कोई चीज ऐसी हो, जिससे कि मुझे withdraw ना करनी पड़े, या application fresh ना भननी पड़े, और इसी से काम चल जाए, तो ऐसा ही हुआ, फिर मैंने कुछ दिन wait करा, तो guys मैंने कुछ दिन wait करा, और अभी कुछी दिन पहले, एक मेरे साथ incident हुआ, कि मैं एक जगह जा रहा था, और मुझे पता चला के, पासी में, यहाँ पर minority office भी है, जिसे हम लोग अलप संक्यक विभाग भी बोलते हैं, हिंदी में, तो मैंने सुचा क्यों ना, अलप संक्यक विभाग, यानि कि minority office जाकर, यह चीज पता करते हैं, कि ऐसा क्यों दिक्कत आ रही है, यह problem क्यों हो रही है, तो फिर मैं गया minority office और वहाँ पर दो-तीन बंदे बैठे हुए थे, मैंने उनसे पूछा, कि यह scholarship बच्चे जब भर रहे हैं, तो यह renewal में यह दिक्कत आ रही है, कि आधार data does not match, ऐसे error आ रही है, तो उन्होंने वहाँ चेक करा, मैंने अपने phone में दिखाया बकाइदा, कि यह दिक्कत आ रही है, तो फिर धो थोड़ा परेशान हो गया, उन्होंने पूछा मुझे से, कि आपका आधार-card में नाम is same है, आपकी जो scholarship में नाम is same है, तो मैंने बताया है, भी दिक्कत आ रही है, तो फिर उन्होंने अपने बड़े officer को phone लगाया और problem share की, एसे से बच साइट है वो भी आधार से लिंक नहीं है और अगर आप ये आधार का डिटेल से डालेंगे डेटा डास नॉट मैच तो इसमें आपको करना क्या है आपको फिलहाल के लिए टेम्टरी बेसिस के लिए यह वाली स्किप करनी है और आप अपनी स्कॉलर्शिप भर कर फाइनल सम्मिट कर सकते हैं अगर आप रिनु के लिए अपलाई करेंगे रही यहाँ पर ऑप्शन है अपलाई फॉर रिनॉवल का तो आपको इसमें करना क्या है आपको जो पहला वाला ऑप्शन है आई विल इन्रोल अप्शन पर क्लिक करके आई विल इन्रोल एंड समिट द आधार आपको फाइनल सम्मिट कर देना है जी हाँ आपको फाइनल सम्मिट कर देना है स्कॉलर्शिप और बाद में फिर कभी लेटर अगर आपने आधार काड एड नहीं करा होगा तो आपके लिए अलग से ऑप्शन आ जाएगा कि आप आधार काड एड करिए बाद में त तो आप इस वाले option पर क्लिक कर सकते हैं I have checked the above link there is no other environment center in my district तो आप इस पर भी कर सकते हैं और आपको अलग से फिर इनकी team की तरफ से contact किया जाएगा आपका अधार card बनवाने की तो guys आज की video में इतना ही अगर आपको video अच्छी लगी है तो video को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए जिनको ये problem आ रही है और मैं आपको बता दूँ चैनल को subscribe करके बैल ऐकन जरूर दबाइएगा इससे आपको काफी फायता होगा और आपको सारी educational updates, job opportunities, free courses, internships काफी कुछ मिलेगा चैनल से जो आपको चैनल को subscribe दूरू करना है और आप चैनल को join भी कर सकते हैं जोइनिंग सिर्फ रूपीज 29 पर मन से start है इसमें आपको काफी फायता पर्क मिलिंग members only live chat members shout outs तो thank you so much